नमस्कार दोस्तों आज फिर हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ आपके अपने चैनल एस्ट्रो जैमिनी दा कॉस्मिक हिलर में आज मैं बात करने वाला हूँ आमले के बारे लेकिन उससे पहले आप सबसे ये रिक्वेस्ट है जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या है वो प्लीज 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 सब्सक्राइब करें और पूरा वीडियो देखें सब्सक्राइब करने से आपको मेरे नए वीडियो के बारे में जल्दी से जल्दी जानकारी मिल जाएगी जिससे आप मेरा नया वीडियो देख सकेंगे तो आईए बात करते हैं आमले क के पाइदे के बारे में आमला पृत्वी का सबसे ज्यादा विटमिन सी और एंटी ऑक्सिदेंट वाला फल है आयुरुवेद में आमले को सबसे उंचा स्थान दिया गया है इसे धात्रिफल और अम्रित फल भी कहा जाता है ये बात बिलकुल सही है दोस्तों आमला इंसान को पूचिर यौवना मतलब हमेशा जवान बनाए रखता है जो लोग खासी से परिशान हैं खासी होने पर दिन में तीन बार आमले के मुरब्वे का सेवन करें आमले को शहत के साथ सेवन करने से भी खासी ठीक होती है जिनको काफी बाल जढ़ने की समस्या है या बाल बिलकु बालों को सही रूप से पोशन मिलता है हफते में एक बार सुखा आमला और रीठा दोनों को रात में पानी में फिको दें और सुभा उस पानी को छान दें और बालों में लगाए इससे बालों की क्वालिटी में सुधार आएगा और बाल जढ़ने बंद हो जाएंगे साथ म बाल काले भी होंगे आखों की रोशनी के लिए आमला सर्वोत्ता महार है जो आखों की मांसपेशी रेटीना और नसों को पोशन देता है रोजाना पांच एमल सुबह खाली पेट आमले का जूस जरूर लें इससे आखों की समस्या दूर हो जाएगी मधुमे नियंत्रण में स गैलिक एसिड पाये जाता है जिससे ब्लड शुगर का लेबल बिलकुल नियंत्रण में रहता है जो लोग बबासिर से परिशान हैं उन्हें रोज सुबह आमले के चूद के साथ गाय का दूद मिला कर लें इससे बबासिर में काफी आराम मिलेगा दोस्तों पुर्षों की पुर्षों का वीर पतला होता है या लिंग में कमजोरी होती है ने रोजाना दो से तीन बार आमले का मुरब्बा लेना चाहिए काफी फायदा मिलेगा दोस्तों मूह के अलसर या मूह के छालो में आमला लेना चाहिए आमले में विटमिन सी और एंटियोक्सिडेंट पाय जाता है जो मूह के अलसर को बहुत जल्दी ठीक कर देता है त्वचा में निखार लाता है आमला भरपूर रूप से एंटियोक्सिडेंट होने के कारण शरीर के ऑक्सिडेशन प्रॉसेस को खीमा करता है आमला जिससे बढ़ती उम्र के कारण होने वाली त्वचा की जुरि और इम्यूनो मॉडिलेटरी शमता होने के कारण ये कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने नहीं देता और शरीर में वाइट ब्लड सेल्स के काउंट्स को बढ़ाता है जिससे कैंसर होने की संभावना भी बिलकुल खतम हो जाती है रिदे के मरीजों को रोजाना दो से तीन आमल जरूर खाना चाहिए इससे हिदे की मांस्पेशिया मजबूत होती है और हिदे में जमे हुए कोलिस्ट्रॉल को भी ठीकने नहीं देता जिससे हिदे रोग में निजात मिलती है तो मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करें शेयर करें लाइक करें ताकि दू